इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप तिरंगा गेम स्क्रिप्ट को वीपीएस सर्वर पे कैसे सेटअप कर सकते हो। तो अगर आपने सर्वर बाय नहीं किया है और अगर आपको सर्वर चाहिए तो आप KatHosting डॉट कॉम से बाय कर सकते हो। यहाँ पे आपको कम प्राइस में सर्वर मिल जाएगा। सर्वर बाय करने के बाद आपको उसमें ए पैनल को इंस्टॉल करना है। तो ए पैनल को कैसे इंस्टॉल करते हैं इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हो। और ए पैनल इंस्टॉल करने के बाद आपको उसमें नोड जेएस को भी इंस्टॉल करना है, तो उसका भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है, उसका भी मैं लिंक आपको दे दूंगा। नेक्स्ट आपको अपने ए पैनल में लॉगिन करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे फाइल्स वाले ऑप्शन में आना है। तो फाइल्स में आने के बाद आपको डब्ल्यू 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 इस फोल्डर में आना है। और अगर आप फर्स्ट टाइम लॉगिन कर रहे हो और अगर आपको ये फोल्डर नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ से बैक जाके भी डब्ल्यू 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 फोल्डर यहाँ से फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एक फ़ोल्डर बनाना है जिसमें आपको गेम स्क्रिप्ट को अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे मैं तिरंगा नाम से एक फ़ोल्डर बना लेता हूँ और इसमें मैं इसका जो सोर्स कोड है उसको मैं अपलोड कर देता हूँ। और अपलोड करने के बाद आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना होगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे नोड मॉड्यूल इस फोल्डर को डिलीट करना है। नेक्स्ट आपको डाटाबेस को सेटअप करना होगा, तो उसके लिए आपको डाटाबेस वाले ऑप्शन को न्यू टैब में ओपन करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऐड डीबी पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डाटाबेस को नेम सेट करना होगा। तो यहाँ पे मैं तिरंगा नाम से एक डाटाबेस बना लेता हूँ और मेरा यूज़र नेम भी सेम ही है और इसका पासवर्ड भी जनरेट हो चुका है। तो यहाँ से मैं डाटाबेस को कॉपी कर लेता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ई एन वी फाइल पे डबल क्लिक करना है और आपको यहाँ पे डाटाबेस यूज़र और डाटाबेस नेम को चेंज करना होगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे पासवर्ड को भी अपडेट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे आपके सर्वर का आईपी एड्रेस ऐड करना होगा डाटाबेस होस्ट में। तो यहाँ से मैं आईपी एड्रेस कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करके इसको सेव कर देता हूँ। नेक्स्ट आपको एस आर सी फोल्डर में आना है, कॉन्फिग फोल्डर में आना है, कनेक्ट डी बी पे डबल क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे फिर से सेम डाटाबेस डिटेल्स को ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड और डाटाबेस यूज़र और डाटाबेस नेम को यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। नेक्स्ट आपको इसको सेव करना है।
नेक्स्ट आपको इस डाटाबेस को कंफर्म करना होगा, तो इससे आपका जो डाटाबेस है वो क्रिएट हो जाएगा। नेक्स्ट आपको इसमें एसक्यूएल फाइल को अपलोड करना होगा, मीन्स आपका जो सोर्स कोड का डाटाबेस है उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपलोड फ्रॉम लोकल इस पर क्लिक करना है। तो इसका जो जिप फाइल होगा उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे अपलोड करके रखा है, तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक करना है, तो इससे आपका जो डाटाबेस होगा वो इंपोर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर आपको डाटाबेस को एक्सेस करना है तो यहाँ से आपको P H P my admin पे क्लिक करना है और यहाँ से आपका जो लिंक होगा वो ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे यूज़र नेम ऐड करना है और अगर आपको पासवर्ड कॉपी करना है तो यहाँ से आप डाटाबेस का पासवर्ड भी कॉपी कर सकते हो। तो इससे आपका जो है P H P my admin open हो जाएगा। नेक्स्ट आपको आपका जो डाटाबेस होगा उस पर आपको क्लिक करना है, तो आपके डाटाबेस में जितने भी टेबल्स होंगे उन सब की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी और अगर आपको यहाँ से कुछ चेंज करना होगा तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पे वेबसाइट वाले ऑप्शन में आना है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे नोड प्रोजेक्ट में एक प्रोजेक्ट को ऐड करना होगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऐड नोड प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। फर्स्ट आपको इसका पाथ सेट करना होगा। तो हमने हमारा जो सोर्स कोड है उसको तिरंगा फोल्डर में अपलोड किया था, तो यहाँ पे मैं उस फोल्डर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पे स्टार्ट करना होगा। पोर्ट में आपको 3000 ऐड करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे नोड का वर्जन सिलेक्ट करना होगा। तो अगर आपने यहाँ पे मल्टीपल वर्जन सिलेक्ट करके रखे हैं तो आपको चेक करना है कि आपको कौन सा वर्जन इस पर इंस्टॉल करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे डोमेन नेम को ऐड करना है, फिर उसके बाद आपको इसको कंफर्म करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एस एस एल को इंस्टॉल करना होगा, तो आपको यहाँ पे नॉट सेट पे क्लिक करना है, लेट्स इनक्रिप्ट वाले ऑप्शन में आना है, डोमेन को सिलेक्ट करना है और नेक्स्ट आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो एस एस एल है वो इंस्टॉल हो चुका है। नेक्स्ट आपको फोर्स एच टी टी पी एस को अनेबल करना है। ओके, तो सेटअप हमारा हो गया है। मैं डोमेन को ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारा जो वेबसाइट है वो रेडी हो चुका है। अगर इसमें मुझे लॉगिन करना होगा तो यहाँ से मैं लॉगिन भी कर सकता हूँ।
तो यहाँ पे यूज़र जो है अपना बैलेंस चेक कर सकता है, वॉलेट में फ़ंड ऐड कर सकता है, विड्रॉल कर सकता है और आपका जो एडमिन होगा वो यहाँ से एडमिन एरिया को भी एक्सेस कर सकता है, यानी कि एडमिन पैनल को भी एक्सेस कर सकता है। तो इस तरह से आप जो है एक गेम वेबसाइट बना सकते हो।